अब आप सब्सक्राइब करते हों तो यह फैन आपको यूजफूल है या कई कीचन विगेरा में आप काम कर रहे हो तो वहां भी यूजफूल है मैं यह पहले तो अगर प्रोडेक्ट को देखा जाए तो वह नियर्स वारेंटी है अगर इसकी बैटरी वेक चार्जिंग पॉइंट वाला है जैसा आप ट्रेवल विगेरा में कहीं जाते हो तो चार्जिंग पॉइंट का आपको बार बार दिक्कत होता है चार्जिंग में लगाने पाते हो तो इसके लिए है चार घंटे अप्टू बैटरी आवर से हाई स्पीट के साथ है यूएसबी चार्जिंग से आपका यह चल जाएगा और यह मल्टी फंक्शन है यह बहुत बताता हूं आपको अगर इसका कुछ डिस्क्रेप्शन के नाम जाना जाए तो यह मोडल है बाकी इसमें एक यूनिट है मार्पी की बात किया जाए तो 1750 यह बाकी मार्केट में आपको 8900 यह 1000 के रेंज में अपको मिल जाएगा बाकि और कुछ की बात कर ले जाए तो इसकी वाटेज का बात कर ले तो दस वाट का वणली फो रहे और अगर अस्वीट की बात किया इसमें नोर्मल बैटरीक लूज करते हो तो क्या होता है यह साल के अंदर पीघलना शुरू हो जाता है और अगर बैटरीक है आप मिनिमम मुन के 10-12 साल अराम से चला सकते हो इसको बैटरीक टिगलता नहीं हो ना मेल्ड होता है ना जंप लगता है यह बेनिफिट हो जाता है बाकी चलिए हम इसको अगरा स्पीड सी बात प्यादा इसकी अठारो सो स्पीड है इसका अठारो सो जैसे अस्पीड स्विंग अठारो सो मिनट में यह रणिंग पॉइंट कर लेता है और 360 डिग्री वैर है मतलब यह चारो साइड रिमू होगल है आप किसी हमीस अठार कर सकते हो जिधर भी अठारों रिमूब हो जाएगा तूसरी बात येयीएसबी चार्जिंग की बात था येय्यां वाट का यह रहा और बाकी समय चार्जिंग आहाँ यह और इसमें असपिड की बात किये जाए करिदा दिक अचा को खंद फिर आप फोर्स पे करोगे अटोमेटिक बंद हो जाएगा अगर इसकी स्पीट की बात किया जाए तो फर्ष्ट पे इसका एवरेड यह रहता है सब्सक्राइब करें लगाने में आपको इसकी एर स्पीट के पात किया जाए अगर हवा की बात किया तो इसकी काफी ज्यादा एक प्रोड़क्ट कैसा लगा सब्सक्राइब तो कमेंट्स में जरूरू बताईएगा